हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Rekha Srivastava और आज हम बात कर रहे हैं इंसान और इंसान के अस्तित्व की कि क्या हमारा अस्तित्व रहेगा। तो हम बात करते हैं कोरोना की दूसरी लहर की, जिसने सबको झकझोर दिया है, फिर से डरा दिया है, फिर से वही सब पूछने सोचने को मजबूर कर दिया है कि क्या फिर हम लोग बंद हो जाएंगे एक कमरे में। तो आइए बात करते हैं, सावधानी हट रही, इंसान घट रहे, कोरोना की दूसरी लहर और कोरोना के नए अवतार के रूप में हम लोग बात करेंगे, कोरोना वेरिएंट के रूप का विश्लेषण करेंगे और आज हम देखेंगे कि किस तरीके से कोरोना के नए अवतार ने दुनिया को फिर से डरा दिया है। बात करते हैं कोरोना के नए अवतार की। हम बात करेंगे यहाँ पे तीन वेरिएंट्स जो कि हमने अलग-अलग जगह से स्ट्रेन्स को पाया, जैसे UK lineage, South African lineage और ब्राज़ील लीनिएज के स्ट्रेन्स को हमने पाया, यानी ब्रिटेन का स्ट्रेन, साउथ अफ्रीका का स्ट्रेन और ब्राज़ील का स्ट्रेन। ये इन स्ट्रेन्स को हमने देखने के बाद हमें लगा कि चलो ठीक है, ये आए और गए। हमने सावधानियाँ शुरू की, लेकिन फिर हम लापरवाह हो गए। तो बात करते हैं कि रूप बदलकर बहरूपिये ने किया ख़तरनाक हमला फिर से पूरे विश्व पे। तो रूप बदलकर खतरनाक हुआ हमला सबको डरा रहा है। बात करते हैं कि क्या किया इस बदले हुए रूप ने। मान लीजिए कि आपके पास स्ट्रेन ए था, आरएनए वायरस है ये, और दूसरा बी स्ट्रेन था जो कि आरएनए वायरस ही है, और ये दोनों स्ट्रेन्स मिल करके इन्होंने एक नए उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन, यानी अचानक कोई चेंज, म्यूटेशन हमेशा अचानक होता है, सोच समझ कर नहीं होता है, ठीक है। अगर हमारे मशीनरी में या किसी आरएनए वायरसेस या जो भी ऑर्गेनिज्म है उसके मशीनरी में अगर कोई बदलाव आता है उस स्ट्रेन में, तो उसे हम अचानक हुए परिवर्तन को म्यूटेशन कहते हैं और ऐसे स्ट्रेन्स को हम म्यूटेंट कहते हैं। तो हमारा ये आरएनए वायरस रेड कलर में हमने दिखाया है, यहाँ ग्रीन कलर में दिखाया है, और हमने यहाँ पे आपको सी दोनों के ये स्ट्रेन्स के कॉम्बिनेशन और ये हमने ब्लू कलर में सी स्ट्रेन फॉर्मेशन दिखाया है। तो ये आपका सी स्ट्रेन बन गया जो इन दोनों से अलग था। हमने इनकी जीनोम मैपिंग की, इनकी जीनोम मैपिंग की और इसकी स्टडी की कितना सरफेस प्रोटीन में इसके बदलाव आया, क्योंकि जो वायरस है उसमें बदलाव सबसे ज़्यादा सरफेस प्रोटीन में हो रहा है, जहाँ पे आपका एंटीबॉडी जाके बाइंड करता है, जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। देखिए DOUBLE MUTATION हो रहा है। DOUBLE MUTATION की बात पूरे विश्व में फैल रही है कि आखिर ये DOUBLE MUTATION क्या है। उससे पहले कुछ सवाल हम देखते हैं, लोगों के मन में कौन रहा, मुझसे लोगों ने पूछा भी, क्या नया उत्परिवर्तन बढ़े हुए केसेस के लिए जिम्मेदार है। इसके लिए डाटा इकट्ठे किए जा रहे हैं।
आपके एपिडेमियोलॉजिकल डाटा को पूरा कोरिलेट किया जा रहा है। विश्व परिदृश्य में डब्ल्यू एच ओ और सारी संस्थाएँ मिलकर लगी हुई हैं कि क्या ये कितना ख़तरनाक है और ये कितना लोगों को प्रभावित कर रहा है, कर सकता है, मौतों का आंकड़ा क्या हो सकता है। ये सच है, इसे मानिए कि DOUBLE MUTATION आपके कोरोना वायरस में हो चुका है और जो टेस्ट हो रहे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मरीज इसी डबल म्यूटेंट के पाए जा रहे हैं। इसके बीच में डाटा और इसमें कोरिलेशंस किए जा रहे हैं। दूसरा सवाल कि उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन तो नेचुरल है, तो डरे क्यों? हम इसलिए डरें क्योंकि ये जो कोरोना वायरस है, हम मानते हैं कि इसके अंदर ये मैकेनिज़्म है कि वो अपने बदले हुए सीक्वेंस को सही कर सकते हैं। ये जो कोरोना वायरस है ये एक्यूमुलेट नहीं होते हैं, लेकिन इनके अंदर जो कुछ म्यूटेशन, कुछ उत्परिवर्तन ऐसे होते हैं जो सेलेक्टेड होते हैं और वो हेल्प करते हैं वायरस को रेप्लिकेट करने में, यानी दुगना बनाने में और डिजीज़ को या बीमारी को फैलाने में। मान लीजिए कि एक म्यूटेशन हुआ और ये म्यूटेशन सेलेक्टेड था, जो सेलेक्ट हुआ एक म्यूटेशन, बाकी को उसने सही कर दिया, एक म्यूटेशन सेलेक्ट हो गया और ये सिंगल MUTATION डबल म्यूटेंट में बदल गया। और डबल म्यूटेंट में बदलने के बाद इसमें ये भी क्षमता है कि ये तीसरा स्ट्रेन भी बना सकता है, ट्रिपल म्यूटेंट भी हो सकता है, जिसके अंदर या तो बहुत ख़तरनाक हो सकता है या नॉर्मल भी हो सकता है। तो और कुछ समय बाद ऐसी स्थिति आ सकती है कि हम लीनिएज ही ना पहचान पाएँ, लीनिएज बिल्कुल भिन्न भिन्न हो जाए इन स्ट्रेन्स से। जो पहला सेलेक्टेड हुआ, दूसरा सेलेक्टेड हुआ, फिर तीसरा, तो दो स्ट्रेन्स मिल करके सेलेक्टेड म्यूटेशंस मिल करके डबल म्यूटेंट बता बना दिए, जिसमें स्पाइक प्रोटीन, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वायरस सरफेस पे चेंज कर रहा है ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आपके एंटीबॉडीज़ वहाँ बाइंड हो ना पाएँ, नहीं बाइंड पाएंगे तो आप बच नहीं पाएंगे, चाहे आपकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छी भी हो तो। लेकिन हम इतना नहीं डरेंगे, हम इनको समझेंगे और पूरे बचाव का पालन करेंगे। इस समस्या को यहाँ देखते हैं कि मान लीजिए ये आपका कोरोना वायरस है और इस पे सरफेस प्रोटीन है और ये सरफेस प्रोटीन पे आपके नॉर्मल कंडीशंस में जब भी कोई इन्फेक्शन होता है तो यहाँ पे एंटीबॉडी बनते हैं और इस वायरस के सरफेस प्रोटीन पे बाइंड करके उस वायरस को न्यूट्रलाइज करके उसे मार देते हैं। लेकिन अगर उसमें म्यूटेशन हो गया और उसमें बदलाव हो गया तो आपकी एंटीबॉडी इन्हें पहचान नहीं पाएगी कि कोई फॉरेन बॉडी आपकी बॉडी में घुस गया है, और न पहचानने की वजह से ये एंटीबॉडीज़ इनसे बाइंड नहीं हो पाएंगी, आप ठीक नहीं हो पाएंगे और हो सकता है आपकी मौत हो जाए। तो मेरा निवेदन, मैंने पहले भी मेरा डायबिटीज़ पे एक वीडियो आया है कि डायबिटीज़ वाले हो जाइए सतर्क, क्योंकि आपके पेनक्रियाज काम नहीं करने की वजह से बहुत सारी बीमारियों को न्योता देंगे और न्योता देने से आपका शरीर और प्रतिरोधक क्षमता बहुत ख़राब हो सकती है। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे फूड्स की तरफ, जिसको मैं एंटीऑक्सीडेंट्स कहती हूँ, उनकी तरफ बढ़िए, जिस पे मैंने कुछ बातें बताई भी थी पिछले वीडियो में।
और आज हम लोग बात कर रहे हैं कोरोना से हमें लड़ना है, हमें स्वस्थ रहना है, हमें फिर से अपनी नई दुनिया बनाना है। तो इन स्पाइक प्रोटीन्स को बदलते हुए स्पाइक प्रोटीन्स को से लड़ना है। तो हम आप सभी से यही कहेंगे कि चिंता ज़रूरी नहीं, कंसर्न ज़रूरी है। Follow Covid protocols, no worry but concern. ये ज़रूरी है कि हम ये ना समझें कि अभी सारी हमारा समस्या ख़त्म हो गया है, ख़त्म कुछ भी नहीं होता। और हम ये भी कहते हैं कि अब तक ये ख़त्म नहीं हुआ। माना हम लोगों ने कि चलो अब सारे हम प्रोटोकॉल्स फॉलो कर रहे हैं, अब ये कोरोना ख़त्म हो गया, सारी चीज़ें फिर से वैसे हो गई जैसे पहले थी। अब तक ये ख़त्म नहीं हुआ, ये जल्द ख़त्म होगा, मगर इस मगर पे आज हमारा पूरा विश्व अटका हुआ है, मगर अब तक ये ख़त्म नहीं हुआ। तो हम इंतज़ार करेंगे शायद उस समय का जब ये कोरोना नामक जहर हमारी ज़िंदगी से दूर होगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि please and please follow the social distancing rules, follow the protocols of the corona और वर्क ऑन your immunity. जो लोग बीमार हैं वो बाहर ज़्यादा से ज़्यादा ना निकलें, समय समय पर अपनी जांच कराएं और अपने आप को एंटीऑक्सीडेंट्स और अच्छे खान पान से स्वस्थ रखें और प्लीज़ सोशल डिस्टेंसिंग और सारे प्रोटोकॉल्स का फॉलो करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम कोरोना को लेके आएंगे, उससे रिलेटेड बहुत सारे तथ्य, बीमार व्यक्ति कैसे बचे, कैसे अपने आप को वो बनाएं। मैंने कोरोनिल पे भी एक वीडियो बनाया था, उसे भी देख लें आप लोग मेरे यूट्यूब लिंक पे जाके। And please take care of yourself. Thank you.